हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। स्वागत है आपका अपने चैनल cook with ANISHA में। मैं हूं आपकी दोस्त एंड होस्ट अनीशा। तो फ्रेंड्स, आज मैं bache hue chawal से बहुत ही टेस्टी और healthy recipe लेके आई हूं, जो बस एक चम्मच तेल में बना के हम रेडी करेंगे। और आप यकीन नहीं करेंगे कि ये bache hue chawal से हम इतना अच्छा recipe बना के तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो इस recipe के लिए यहाँ पे मैंने bache hue chawal ले लिए हैं जो रात के बचे हुए थे। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है ग्राइंडिंग जार और जो हमारा चावल है उसको हम मेज़र कर लेंगे। तो आप घर का कोई भी कप या कटोरी सेट कर लें, उससे जितना भी चावल बचा हो वो आप नाप के ले सकते हैं। तो हमेशा हमारे घर में बच ही जाता है चावल। तो यहाँ पे दो कप जो है हमारा बना हुआ ये चावल है। तो इसी के साथ इसमें मैं डाल दूँगी आधा कप besan. besan डालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि besan जो है इसको एक अच्छा सा बाइंडिंग देगा, क्योंकि चावल जो पके हुए होते हैं उसमें बाइंडिंग नहीं होता है, तो इसलिए यहाँ पे ज़रूरी है इसको डालना। आधा कप यहाँ पे मैं डाल रही हूँ इसमें दही, जो कि इसको अच्छा सा स्पॉन्जी बनाएगा और जो है इसके फर्मेंटेशन में भी मदद करेगा। और इसी के साथ इसमें मैं डाल दूँगी आधा कप पानी। पानी डालने से इसको अच्छे से हम पीस पाएंगे। तो अगर आपको पीसते समय लगे कि एक दो टेबल स्पून पानी और लगेगा तो आप ज़रूर से उसमें पानी डाल के इसका अच्छा सा हमें पेस्ट तैयार करना है। और अब इसमें मैंने डाल दिया है आधा चम्मच चीनी। तो चीनी भी साथ में ही डाल दें। अगर आप पीसी हुई चीनी का प्रयोग कर रहे हैं तो आप बाद में भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे चीनी डाल के अच्छे से हमें इसको ग्राइंड कर लेना है। और आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह से ये ग्राइंड हो चुका है। तो हल्का हल्का इसको दानेदार ही रखना है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये ग्राइंड हो चुका है। जैसा हमें चाहिए था बिल्कुल वैसा ही ये ग्राइंड होके तैयार हुआ है। तो चलिए अब यहाँ पे मैंने एक बोल ले लिया है और इसमें हम ट्रांसफ़र कर लेंगे जो हमने पेस्ट बना के पीस के तैयार किया है। तो सारे पेस्ट को अच्छी तरह से हमें ग्राइंडिंग जार से निकाल लेना है। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि मैं जो इसी तरह की यूनिक यूनिक recipe अपने चैनल पे देती हूँ वो आपको देखने को मिल सके। तो इसमें आधा कप मैंने पानी डाल दिया है ग्राइंडिंग जार में और इसको अच्छे से धो के हम डाल देंगे जो हमने बैटर तैयार किया है, क्योंकि अभी ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा है। और एक बार इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है जिससे कि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। तो इस तरह से हम इसको मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, तो अच्छे से पहले इसको थोड़ा सा पानी डाल के ज़रूर से मिक्स कर लें ताकि ये लम्स फ्री हो जाए। तो बहुत ही आसानी से ये हो जाता है। आप इसके लिए हैंड विस्कर का यूज कर लीजिए, बहुत आसान होता है। अब यहाँ पे मैंने डाल दिया है इसमें दो टेबल स्पून सूजी। आप सूजी की जगह पे जो है चावल का आटा भी डाल सकते हैं, इससे बहुत अच्छा बाइंडिंग आता है। और अभी बहुत गाढ़ा हमारा ये बैटर था तो इसमें आधा कप मैंने और पानी ऐड कर दिया है और इसको हमें अच्छे से एक से डेढ़ मिनट तक फेंट लेना है जब तक कि ये हमारा बैटर जो है वो एकदम फ्लफी सा तैयार ना हो जाए। और आप धीरे धीरे देखेंगे इसका कलर भी चेंज हो जाता है और ये देखने में ही एकदम फ्लफी दिखने लगता है। जितना फ्लफी हमारा बैटर होगा उतना ही अच्छा हमारा नाश्ता बनके तैयार होगा। तो अब इसमें मैं डाल दूँगी स्वादानुसार नमक। नमक हमेशा लास्ट में ही डालें ताकि आपको अंदाज़ा हो कि कितना नमक इसमें डालना है। और अच्छे से एक बार हम और मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए इस थिकनेस का हमें इसका बैटर रखना है। अब हमारा बैटर तैयार हो चुका है तो इसको ढक के हमें पंद्रह से बीस मिनट के लिए छोड़ देना है, जिससे कि इसमें जो हमने सूजी डाला है, besan डाला है, वो अच्छी तरह से फूल जाए, हमारा बैटर सेट हो जाए। तो चलिए तब तक यहाँ पे मैंने ले लिया है एक स्टील का डब्बा। आप जो है कोई भी कंटेनर ले सकते हैं, स्टील या एल्युमिनियम का, या फिर केक टिन ले सकते हैं। और इसको हमें अच्छे से इस तरह से ग्रीस कर लेना है, जिससे कि हमारा जो नाश्ता है वो बिल्कुल भी इसमें चिपकेगा नहीं। आप चाहें तो इसके लिए बटर पेपर भी यूज कर सकते हैं, लेकिन ऑयल से ही ये बहुत अच्छे से हो जाता है। तो यहाँ पे पंद्रह मिनट करीब हो चुका है। तो अब हम इसको एक बार देख लेते हैं। तो चलिए एक बार इसको हम चला के देख लेते हैं कि इसकी थिकनेस कितनी है। उस हिसाब से इसमें अगर पानी डालना पड़ेगा तो हम डालेंगे, लेकिन हमारा जो बैटर है वो परफेक्ट है, इसमें हमें कोई भी पानी डालने की अब ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो अब इसमें हम डाल देंगे आधी चम्मच अदरक और मिर्ची का पेस्ट। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और यकीन मानिए ये डालने से आपका जो नाश्ता है उसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग हो जाएगा। और आधी चम्मच यहाँ पे मैंने इसमें डाल दिया है कच्चा जीरा और इन सबको हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, जिससे कि मसाले अच्छे से हमारे बैटर में मिक्स हो जाएं। तो आप देख सकते हैं अच्छे से मसाला मिक्स हो गया है। अब यहाँ पे आधी चम्मच मैंने डाल दिया है इसमें खाने वाला सोडा, यानी कि मीठा सोडा। आप इसके जगह पे आधी चम्मच इनो साल्ट भी डाल सकते हैं, इनो फ्रूट साल्ट। इससे भी बहुत ही अच्छा जो है फर्मेंटेशन होता है। लेकिन दही डाला है, आप देख सकते हैं इसमें दही के वजह से जो है फर्मेंटेशन बहुत अच्छा आ रहा है, एक बबल सा आ रहा है इसमें। तो चलिए हमारा बैटर जो है तैयार हो चुका है और इनो डालने के बाद या फिर सोडा डालने के बाद इसे हमें रखना नहीं है। अब इसे हम स्टीम करने के लिए चढ़ा देंगे। तो यहाँ पे जो हमने डब्बा तैयार करके रखा था उसमें कंटेनर में हमने डाल दिया है जो हमारा बैटर है। इस तरह से देखिए हमें थोड़ा सा जगह छोड़ के डालना है ताकि ये जो फूलेगा तो ऊपर तक आ जाएगा। तो हमें जगह छोड़ते हुए ही इसको कंटेनर में डालना है। और यहाँ पे मैंने कढ़ाई में चढ़ा दिया है पानी और पानी जो है अच्छे से बॉयल हो रहा है। तो अब इसमें हम डाल देंगे जो हमने कंटेनर तैयार किया है और इसको ढक के हमें पंद्रह से बीस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे स्टीम कर लेना है। तो पंद्रह मिनट के बाद एक बार ज़रूर आप चेक कर लें। अगर आपका पैट, बैटर जो है वो पतला होगा तो थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग सकता है और बैटर अगर गाढ़ा होगा तो थोड़ा कम टाइम में हो जाएगा। तो मैं पंद्रह मिनट में इसको चेक कर लेती हूँ। तो ये देखिए जो हमारा टूथपिक है वो बिल्कुल क्लियर निकला है, इसमें बिल्कुल भी लगा हुआ नहीं है। तो ये हमारा पक के तैयार हो चुका है। आप देखने से ही लग सकता है कि बहुत ही अच्छे से ये पक चुका है। तो अब ये हो चुका है अच्छे से ठंडा। मैंने इसको छोड़ दिया था ठंडा होने के लिए। जब ये ठंडा हो जाए तभी आप इसको डिमोल्ड करें। और जो बैटर बाकी का बचा था उसको मैंने इस तरह से प्लेट में डाल दिया था, जिससे कि हमारा और भी नाश्ता बन सके। तो वो अलग तरीके से मैं भी आपको वो भी दिखा दूँगी। और ये देखिए आप कि जो अच्छे से ये कंटेनर का जो है छोड़ चुका है जो हमारा नाश्ता है। तो अब एक बार चाकू से इस तरह से हम साइड में चाकू को घुमा देंगे, जिससे कि बहुत ही आसानी से हमारा नाश्ता निकल के तैयार हो जाएगा। तो अब इसके ऊपर एक प्लेट इस तरह से रख दे और इसको पलट देंगे डब्बे को और ऊपर से हल्का सा टैप करना है। जैसे ही आप टैप करेंगे बहुत ही आसानी से देखिए ये निकल के आ जाता है और बिल्कुल भी डब्बा में लगा हुआ नहीं है। और आपको देखने से ही लग रहा होगा कि कितना स्पॉन्जी बना हुआ है ये। मैं अभी आपको उठा के भी दिखा देती हूँ। ये देखिए कितना जालीदार और स्पॉन्जी बन के तैयार हुआ है। एकदम dhokla जैसा ही लग रहा है, जैसे हम बेसन का dhokla बनाते हैं। ये bache hue chawal ka dhokla हमारा तैयार हो चुका है। तो चलिए अब इसको मैं कट कर लेती हूँ। तो मैं इसको dhokla के शेप में कट कर रही हूँ। आपको जो भी शेप पसंद हो उस हिसाब से आप इसको कट कर सकते हैं। बिल्कुल आप जब इसको खाएंगे तो एकदम जैसे हम dhokla खाते हैं ना, वैसा ही स्वाद आपको इसमें आएगा। बिल्कुल भी आप नहीं बता पाएंगे, कोई भी नहीं बता पाएगा कि ये dhokla नहीं है। और आप देखिए कितना स्पॉन्जी है ये, वैसा ही खट्टा मीठा नमकीन सा स्वाद लगता है इसका। और जो हमने प्लेट तैयार किया था ये भी मैं आपको दिखा देती हूँ। तो इसको भी साइड से हम छुड़ा लेंगे और इसको मैंने इस तरह से पिज्ज़ा का शेप दे दिया है, क्योंकि बच्चों को पिज्ज़ा शेप में बहुत ही पसंद आता है हर कुछ। तो ये देखिए ये भी बहुत ही स्पॉन्जी बन के तैयार हुआ है। तो आपको इस दोनों में से जो भी नाश्ता पसंद आए वो आप उस हिसाब से इसको बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए अब इसके लिए हम एक तड़का तैयार करेंगे। तो यहाँ पे एक टेबल स्पून मैंने डाल दिया है ऑयल। मैंने बताया था ना कि बस एक चम्मच ऑयल में बनके हमारा नाश्ता तैयार हो जाएगा। और अब इसमें मैं डाल दूँगी राई, और इसमें मैंने राई के तड़कते ही डाल दिया था तिल और करी पत्ते, और लंबाई में कट करके मैंने हरी मिर्च डाल दिया था, जो कि वीडियो स्किप हो चुका है। तो यहाँ पे मैं वीडियो ऑन करना भूल गई थी। तो ये अच्छी तरह से हमारा जो तड़का है वो तैयार हो चुका है। तो अब हमारा ये जो नाश्ता है इसके ऊपर से हम इस पर तड़का डाल देंगे। तो यहाँ पे चलिए मैं इस तरह से डाल देती हूँ। इस पर हमें कोई भी खट्टा मीठा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें हमने दही डाला हुआ है तो ये खुद ही खट्टा है। चीनी भी डाल दिया था हमने, नमक भी है तो बिल्कुल वैसा ही लगेगा। और ये bache hue chawal का है तो अगर आप इस पर पानी डालेंगे तो ये गीला हो जाएगा। तो इसको हमें ऐसे ही रखना है। और आप देखिए ये ऐसे ही कितना स्पॉन्जी सा है, बहुत ही टेस्टी बना था। तो फ्रेंड्स, आपको दोनों में से कौन सा recipe ज़्यादा पसंद आया है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं किसी नए recipe के साथ, तब तक के लिए thank you for watching my video. जय माता दी, बाय बाय।